गर्मियों में चेहरे पे काली मैली परत जम जाती है, चेहरा काला पड़ने लगता है, चेहरे पे जगह जगह काले दाग धब्बे, चीक्स पे सामने, माथे पे, नाक पे पूरा काला निशान पड़ जाता है। क्या ही करे, टैनिंग से कैसे बचे, गर्मियों में इतना मैल जो जम रखा उसको कैसे हटाएं अपने चेहरे से और चेहरे को कैसे चमकाए, कैसे स्किन पे वो रौनक, वो ग्लो, वो चमक है कि कोई भी देखे तो बोले भाई वाह क्या बात है, क्या चेहरा है, क्या लगाते हो जो इतने निखरे हुए। कभी भी आप देखना चार पांच औरतें इकट्ठा बैठी हो तो हर कोई नोटिस करता है कि इसकी स्किन ज़्यादा साफ है, ज़्यादा अच्छी। जिसका चेहरा एकदम साफ होता है, चेहरे पे मैल नहीं होता, बहुत सांवला नहीं पड़ रखा होता, ग्लो चेहरे पे होता है, तो हर कोई तारीफ़ करता है। और तारीफ़ ना भी करे तो अंदर तो सभी सोचते हैं, जेलस तो फील करते ही हैं ना। तो आज मैं आपको एक ऐसा तरीका बताऊंगी, आप घर पे ही अभी इसी वक्त बिना एक भी पैसा खर्च किए आपके चेहरे के सारे मैल को निकाल पाएंगे, काली परत को हटा पाएंगे, स्किन को ग्लोइंग बना पाएंगे, चेहरा टाइट बनेगा, जवान बनेगा और जो आपकी रंगत निखरेगी, जो निखार चेहरे पे आएगा, अभी आप मुझे thank you बोलेंगे, आपको 10 मिनट में बढ़िया वाला रिजल्ट मिलेगा। दो स्टेप होंगे सेम, दो या तीन स्टेप है, सेम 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 फॉलो कर लेना, मज़ा आपको आ जाएगा। आपका चेहरा अब भी इसी टाइम बिल्कुल चमचमा चमचम, ठीक है। अप्लाई ज़रूर से करना है। हाँ जी, तो अब आते हैं मुद्दे पे, आपने लगाना क्या है। आपको सबसे पहले भी अपना चेहरा धो लेना है, गंदे वंदे चेहरे पे बिल्कुल भी मेरी रेमेडी अप्लाई नहीं करनी है, क्योंकि आपको क्या असर देगा गंदे चेहरे पे, है ना। तो सबसे पहले अपने फेस वॉश अपने चेहरे पे कर लेना है। मैं आपके सामने ही गुलाब जल और कॉटन से चेहरा साफ कर रही हूँ, क्योंकि चेहरे पे धूल मैल जो उड़ती है ना, वो चेहरे पे जम जाता है, किचन में काम करते ऑयल जम जाता है, तो सारा चेहरा अच्छे से आपने फेस वॉश कर लेना है। मैं आपके सामने यूज़ कर रही हूँ, चाहे आप लड़के हैं लड़की हैं, जो भी हैं, आप ये रेमेडी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। कोई भी आपकी एज है, आपको करना क्या है, ज़रूर अप्लाई करना है। एक तो गर्मियों में ना इससे अच्छा आपके लिए कुछ हो नहीं सकता। जो आपका चेहरा गर्मियों में घर पे ही निखरेगा ना, कोई पार्लर, कोई फेशियल, कोई ब्लीच, कुछ भी आपको वो निखार नहीं दे सकता, गारंटी के साथ बोल रही हूँ, ठीक है। आपने करना क्या है, सबसे पहले आपको लेना है कच्चा दूध, यानी कि रॉ मिल्क, चाहे गाय का दूध हो, भैंस का हो, पैकेट का हो, कोई भी दूध हो, बस दूध गर्म किया हुआ ना हो। गर्म करने के बाद दूध के जो गुण होते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं, कम हो जाते हैं, तो आपने कच्चा दूध ही लेना है, ठीक है। दूसरी चीज़ हमको लेनी है बेसन, यानी कि ग्राम फ्लोर, ठीक है। ये जो बेसन होता है ना, बहुत पुराने टाइम से, दादी माँ नानी माँ के टाइम से हमारे स्किन को साफ़ करने के लिए यूज़ होता आ रहा है। रानियों के टाइम से आपके चेहरे के सारे मैल को निकालेगा, बहुत अच्छे पैक का काम करता है, फेस वॉश के तरीके से आपके फेस को घर पे ही साफ़ करेगा। फेस वॉश तो क्या ही है, मैं क्या फेस वॉश बोल रही हूँ, कोई ब्लीच, कोई फेशियल वो ग्लो आपको नहीं दे पाएगा जो आप घर में ही अभी इसी टाइम इंस्टेंट आपका चेहरा बिल्कुल साफ हो जाएगा, सारा चेहरे का मैल ये निकाल देगा। इसके बाद एक चीज़ और भी करनी है, वो भी मैं आपको अभी बताऊंगी आगे, पहले आप ये सुन लीजिए ध्यान से आपने कैसे अप्लाई करना है।
सबसे पहले तो अपने पूरे चेहरे पे लगा लेना, चाहे तो अपने फिंगर से लगा लेना, चाहे किसी कॉटन से लगा लेना, टोटल आप पे डिपेंड करता है। क्या होता है ना, अपने फेस पे पूरे से आप इसको लगाएंगे, आपको भर भर के अच्छे से लगाना है ताकि आपकी जो चेहरे पे जो मैल जम जाता है ना, गर्मियों में खासकर धूल उड़ती है कितनी ज़्यादा, पूरे फेस पे जम जाता है और मैल वैल चढ़ जाता है, सारा निकलेगा, डेड स्किन आपकी निकालेगा, वाइट हेड्स ब्लैक हेड्स निकालेगा, क्योंकि हमने इसमें बेसन मिल बेसन मिलाया है जो कि हल्का दरदरा होता है ना, वो आपके लिए बहुत ही आपकी स्किन को साफ़ करने के लिए फ़ायदेमंद होगा। ओके, तो अच्छे से आपने लगा के भाई फिर आपको करना क्या है, अपने हाथ को हल्का सा जो हमने पेस्ट बनाया है ना, इसमें डिप करना है और डिप करने के बाद आपको अपने फेस पे इससे अच्छे से करना है मसाज। अब ये मसाज आपको देखो आपने लगाया दो चार पाँच मिनट तो उसी में लग जाएंगी, अच्छे से आपको पूरे फेस पे लगाना है, ठीक है। उसके बाद हाथ पे लेके आपने दस मिनट इसको करना है अच्छे से मसाज। बहुत अगर आपको पिंपल्स की समस्या है, यहाँ पे सुनिए, या आपकी स्किन सुपर सुपर बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है तो आपने लगाया, फिर आप इसको सुखाएं, हल्का आधा गीला आधा सूखा बचेगा तो आप इसको वॉश कर लें। आपको बहुत सारे पिंपल है तो आपको उसको रगड़ना नहीं है, एक दो पिंपल से कुछ नहीं होता है, ठीक है। अभी हमने अच्छे से इसको अपने फेस पे रगड़ा, ये हमारे फेस के सारे मैल को, डस्ट को, डेड स्किन को निकालेगा, चेहरे के काले दाग धब्बे ख़त्म करेगा। दूध हमारे चेहरे को गोरा बनाता है, चेहरे पे चमक लाता है, स्किन पे प्रॉपर मॉइस्चर देता है, आपकी स्किन की चमक को बरकरार रखता है, आपके चेहरे की जो झुर्रियां हैं उनको ख़त्म करता है, स्किन पे ड्राइनेस नहीं आने देता। बहुत सारे फ़ायदे हैं, चाहे आपकी स्किन ऑयली है, नॉर्मल है या ड्राई है, आप ये मेरा नुस्खा अप्लाई कर सकते हैं, आपको कोई भी दिक्कत परेशानी नहीं आने वाली है, ठीक है। तो अभी आपने इसको अच्छे से मसाज करना है दस मिनट। जब आप इसको अच्छे से बढ़िया से मसाज कर लेंगे, फिर आपको यहाँ पे नॉर्मल पानी से अपना चेहरा धोना है, कोई साबुन फेस वॉश का यूज़ आपने नहीं करना है, ठीक है। मैं आपके सामने ही आपको ये जो मैंने मसाज किया है हटा के दिखाने वाली थी कि देखो इसने कैसे मैल निकाला है, इसको यूज़ करके कैसे फेस ग्लो कर रहा है और आपको दिख भी रहा होगा। दूध हमारे चेहरे पे ग्लो लेके आता है, बेसन से बढ़ता है चेहरे का तेज, चेहरे की चमक। तो चेहरा मैंने नॉर्मल पानी से धो लिया और आप देख सकते हो फेस कैसे एकदम हो गया है क्लीन। मुझे हल्का हल्का अपना चेहरा फील हो रहा है क्योंकि सारी डेड स्किन निकल गई है और फेस बिल्कुल साफ होके निकला है। और उसके बाद चेहरे को मैं टॉवल से पोंछ लूँगी और जब चेहरा पूरी तरीके से सूख जाएगा अच्छे से पोंछ के, अभी आपने यूज़ क्या करना है, आपने लेना है गुलाब जल। थोड़ा सा गुलाब जल लेके अपने हाथों पे इस तरह से डालना है और टैप टैप करते हुए इसको अपने फेस पे इस तरह से लगा लेना है और आपका चेहरा एकदम फ्रेश फ्रेश फील करेगा, चेहरे पे चमक आएगी क्योंकि गुलाब जल एक नेचुरल टोनर होता है, आपके फेस पे जो रौनक चमक आई है उसको फिक्स कर देगा और चेहरे पे रेडनेस होने से बचाएगा। गर्मियों में बहुत अच्छा होता है, चेहरे पे झुर्रियाँ नहीं आने देता, स्किन को टाइट रखता है, कसाव लाता है। तो इस तरीके से हमने गुलाब जल का यूज़ कर लेना है। तो इन गर्मियों आप भी ये वाला घरेलू नुस्खा अप्लाई कर सकते हो। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो करना क्या है, वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना है। तो दोस्तों मैं Jyoti Mahalwal मिलती हूँ आपसे किसी और अगले वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye, love you all my friends.